आज मैं आपको MCB Miniature Circuit Breaker के बारे में बताने जा रहा हूँ जो हमारे गुरों में डेमॉस्टिक अप्लाइसेंस के लिए यूज के जाते हैं और हमारे पास हम बेरियस टाइप के अप्लाइसेंस यूज करते हैं तो इसके बारे में मैं डेटेल के साथ बताना जा रहा हूँ नंबर वन पे है Air Conditioner उसकी Capacity Approximate What is at 230 V Current Rating of MCB फर्स्ट कॉलम है अप्लाइसेंस का सेकंड कॉलम है Capacity Approximate What is at 230 V अद फर्ड कॉलम है Current Rating of MCB फर्स्ट अप्लाइसेंस हमारे पास एयर क्रिशनर जो वन टन अप टू वन टन उसको जो लोड कैलकुलेट करते हैं 1.5 किलोवाट और एमसीवी की रेटिंग है 10 अमपियर नेक्स्ट है 1.5 टन मीज 1.5 टन इसका जो लोड कैलकुलेट करते हैं 2.5 किलोवाट और इसकी रेटिंग है 16 अमपियर नेक्स्ट 2 टन स्पिल्ट यूनिट अप टू इसका जो लोड कैलकुलेट करते हैं 3.5 किलोवाट और एमसीवी की रेटिंग है 20 अमपियर सेकंड है अप्लाइसेंस है हमारे पास रेफ्रीजेटर रेफ्रीजेटर की जो मेजरमेंट है इसका जो जूनाट है लीटर में गये जाते है 165 लीटर 2 एंपियर 285 लीटर 5 एंपियर नेक्स्ट है कुकिंग ग्रींज ओवन कम ग्रिलर 1750 वार्ट और एंपियर 10 एंपियर ओवन ओनली 750 वार्ट है तो 5 एंपियर नेक्स्ट है रूम हीटर 1000 वार्ट उसके लिए एंपियर 2000 वार्ट रेटिंग है 10 एंपियर washing machine उसकी जो लोड है 300 वार्ट में calculate के जाता है उसके लिए us espí back रेटिंग है 2 एंपियर एंड 1700 वार्ट washing machine का जो लोड है 1300 उसका calculate के जाता है जो with header machine washing machine होती है उसके लिए MCV की रेटिंग है 7.5 Ampere Next है Water, Heater, Storage, Geyser 1 किलोवाट के है 6 Ampere 2 किलोवाट के है 10 Ampere 3 किलोवाट के है 16 Ampere 6 किलोवाट के है 32 Ampere Next Iron 750 Watt MCV की रेटिंग है 5 Ampere 1250 Watt MCV की रेटिंग है 7.5 Ampere Electric kettle 1500 Watt और रेटिंग है 10 Ampere Next है Auto Toaster 1200 Watt और उसकी रेटिंग है 6 Ampere धन्यवाद और उसकी रेटिंग है 6 Ampere और उसकी रेटिंग है 6 Ampere